बीजेपी का दामन छोड़ कांग्रेस का हाथ थामने वाले पूर्व मंत्री रामकृष्ण कुसमरिया से खास बातचीत की हमारे संवाददाता आशीष मंगल सोनी ने।
करीब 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 पंद्रह हजार लोग जो है उसमें आज सदस्य जी हमारे साथ पंद्रह हजार लोगों ने और सदस्यता खरीद ली है।
दमोह से सांसद रहे रामकृष्ण कुसमारिया जी हमारे साथ हैं। आज कांग्रेस में आप शामिल हो गए हैं। अब बुंदेलखंड में कांग्रेस और मजबूत होगी।
बिल्कुल बहुत मजबूत होगी।
अब आप खजुराहो से भी सांसद रहे हैं, दमोह से भी सांसद रहे हैं, अब लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी?
हाँ तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, जहां से भी देंगे लड़ाएंगे लड़ेंगे।
लेकिन ऐसी क्या नाराजगी रही कि अब बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में आए, कोई खास वजह?
अब देखो ना, अब नाराजगी देखा ना, सत्रह रुपये दे रहे, किसानों की मजाक उड़ा रहे हैं। हम तो किसान आदमी हैं,
किसानों की बेइज्जती तो हुई है।
हम तो किसान आदमी हैं, यानी कई सम, काफी समय से हम देख रहे थे, परख रहे थे, उन्हें बता रहे थे, हिदायत कर रहे थे। बुजुर्गों को तो बदनाम परेशान उन्होंने किया ही है, माना बेइज्जती करी है। किसानों की बहुत बड़ी फजीहत है।
मतलब संगठन में क्या बीजेपी संगठन में तानाशाही जैसा काम चल रहा है?
बिल्कुल पक्का तानाशाही, तानाशाही, गुट गुटबाजी, गुटबाजी, तानाशाही,
वरिष्ठों का अपमान।
बोलना कुछ करना कुछ ऐसा है।
हम्म, विश्वसनीयता नहीं थी। अब हम तो तीस साल से परेशान हैं। पटवारी मुख्यमंत्री बने थे, हम तीन बार विधायक बन चुके थे, मीसा बंदी रहे, जेल में रहे, चार चार आना की सदस्यता करी, जनसंघ के समय से आए। जयंत मलैया पहली बार जीता युवक कांग्रेस से आकर के, मंत्री बना दिया। और हम तीन बार के विधायक बने बैठे रहे। और फिर मन जो उसका अनाचार अत्याचार जो बढ़ता गया वहां के लोगों पे, वो आज हमें जब हमें खत्म करना पड़ा वो, ये स्थिति है। यानी हम डाकुओं से मुठभेड़ें करी हमने और उनका राज खत्म किया।
अच्छा,
लेकिन अब हमारे पार्टी के भीतर ऐसे लोग हो गए थे तो उनका भी राज खत्म करना जरूरी हो गया था।
मतलब ये वरिष्ठों को
ये नीतिगत लड़ाई है। पार्टी अपनी नीति से हट गई, अपने संस्कारों से हट गई। और हम तो उस समय के हैं, हमारी सदस्यता राजमाता सिंधिया अटल जी ने करवाई थी। आज ये पार्टी ना राजमाता सिंधिया अटल जी की नहीं है, ठाकरे जी की नहीं है, खंडेलवाल जी की नहीं है। इसमें अभी ये चुनाव में अटल जी की कहीं फोटो नहीं लगाई, तो हम इनके साथ कैसे रह सकते? सीधा सीधा है कि जो सिद्धांतों से हट गए, जो बुजुर्गों का सम्मान करना छोड़ दिया, तो उनके साथ रहने का कोई तात्पर्य नहीं है। ये।
यह है रामकृष्ण कुसमारिया, बीजेपी से लंबे समय तक सांसद रहे, विधायक रहे, अब कांग्रेस का दामन थाम लिया है। साफ तौर पर कहना है कि बीजेपी में बुजुर्गों का अपमान हो रहा है तो वहीं गुटबाजी अपने चरम पर है। ऐसे में पार्टी को आईना दिखाना जरूरी था और यही वजह रही कि उन्होंने कांग्रेस का दामन थाम लिया। Camera person.